हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग टाइप्स ऑफ Relation की बात करेंगे और एक्सरसाइज भी सॉल्व करेंगे। एक्सरसाइज 1.1 KC Sinha class 12th। पिछले वीडियो तक हम लोगों ने इस एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 1 कंप्लीट किया था। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग पिछले वीडियो में जो भी चीज़ें हम लोगों ने पढ़ा था एक बार उसको रिकॉल कर लेते हैं। ठीक है, देखो आप पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था Relation. तो Relation क्या होता था? Relation from A to B. अगर ए टू बी Relation है तो उसको हम लोग ऐसे ऐसे लिखते थे इस तरह से कि Relation from A to B. ठीक है, और ये होता क्या है Relation? तो Relation is the subset of A cross B. अगर ए टू बी Relation की बात हो रही है तो जो Relation होगा वो ए क्रॉस बी का ही Subset होगा, यानी ए क्रॉस बी करेंगे तो एक सेट आएगा, उसी का पार्ट होगा Relation, है ना। यानी कि ए क्रॉस बी से बाहर का एलिमेंट Relation में नहीं हो सकता है। जैसे मान लो कि हमें हमारे पास ए सेट दिया हो आ, ए कॉमा बी, ठीक है, और बी सेट दिया हो वन कॉमा टू कॉमा थ्री, सही है। तो जो Relation होगा वो क्या हो सकता है? ए क्रॉस बी का ही पार्ट हो सकता है। जैसे ए क्रॉस बी अगर पूछा जाए तो ए क्रॉस बी कैसे निकालते थे? तो A comma one, A comma one, A comma two, A comma three, है ना, फिर B comma one, B comma two और बी कॉमा थ्री। तो ए क्रॉस बी में जो हमारा एलिमेंट आएगा वो यही एलिमेंट होगा, तो इसी का Subset जो होगा उसी को हम Relation बोलेंगे। जैसे मान लो हमने इसमें सिर्फ ए कॉमा वन लिख के छोड़ दिया, तो क्या ये relation from A to B है? तो बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि ये एक ऐसा सेट है, इसका हर एक एलिमेंट इस वाले सेट में है। इसका मतलब R is a subset of A cross B, यानी कि ये क्या है? Relation है फ्रॉम ए टू बी। अच्छा, फिर मैंने आपको ये भी बताया था कि आ, बोर्ड एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में ये भी पूछा जा चुका है कि अगर ए सेट में यहाँ पे दो एलिमेंट है, बी सेट में तीन एलिमेंट है, तो number of element in A cross B क्या होगा? तो number of element in A cross B is equal to होगा, number of element in A cross B is equal to क्या होगा? Number of element in A into में number of element in B के बराबर होगा, है ना। जैसे मान लो इसी क्वेश्चन में देख लो, इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट कितना है, तो इसमें दो एलिमेंट है, और number of element in B कितना है, तो number of element in B is equal to कितना है, तीन है। तो ए क्रॉस बी में कितना एलिमेंट होगा? तो टू थ्री या सिक्स एलिमेंट होगा। देखो one two three four five and six. तो इससे क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अच्छा, तो Relation आप समझिए कि Relation क्या होता है, ए क्रॉस बी का ही Subset होता है अगर relation from A to B है तो। लेकिन यहाँ पे हम लोग ज्यादातर केस में relation from A to B नहीं देखेंगे, Relation इन ए देखेंगे। क्या देखेंगे? ये तो पहला था, दूसरा क्या है? Relation, Relation इन ए, या फिर कई बार ऐसा लिखा होता है Relation on, Relation on A, है ना, ऐसा लिखा हो तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये हुआ कि जो Relation होगा वो Subset होगा ए क्रॉस ए का, सॉरी ए क्रॉस बी नहीं, A cross A, A cross A का, चाहे ये लिखा हो चाहे ये लिखा हो, दोनों का मतलब यही है। यानी कि यहाँ पे ए टू बी देख रहे थे, यहाँ पे क्या देखेंगे, ए टू ए देखेंगे। Relation इन ए लिखा हो, Relation on A लिखा हो, या relation from A to A लिखा हो, Relation from A to A, ये सभी एक ही बात है, सही ना। ए टू ए Relation देखेंगे तो जो Relation हुआ वो किसका Subset होगा, ए क्रॉस ए का Subset होगा। अच्छा, अब अगर मान लो कि number of element in A is equal to three है, तो number of element in A cross A कितना होगा, तो आप बोलो कितना, थ्री इंटू थ्री हो जाएगा, यानी कि नाइन आ जाएगा, सही ना, इस वाले फॉर्मूले से। अच्छा, तो अब यहाँ पे हम लोग ये देखते हैं कि अगर Relation इन ए है तो मान लो कोई सेट दिया है तो Number of Relation कितना हो सकता है। जैसे मान लो, है ना, Relation इन ए, हम लोग अभी जो भी बात करने वाले हैं Relation इन ए बात करने वाले हैं, ठीक है। जैसे मान लो अगर इसमें पूछा जाए relation from A to B है तो Number of Relation कितना होगा। इस वाले केस में अगर पूछे कि number of relation, number of relation, relation from from A to B, अगर ए टू बी में Number of Relation पूछे तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, टू के पावर एम इंटू एन हो जाएगा, सही ना। एम एन क्या है, तो एम है ए सेट में कितना एलिमेंट है, है ना, एन क्या है, number of element in B, सही है। तो ये फॉर्मूला होगा कि कब, जब ए टू बी Relation हो तो number of relation from A to B का ये फॉर्मूला था, ये हमने पिछले क्लास में आपको बताया था। जैसे मान लो ये क्वेश्चन हो कि ए सेट में दो एलिमेंट है, बी सेट में तीन एलिमेंट है, तो नंबर ऑफ पॉसिबल Relation है ना, number of number of possible relation अगर पूछे, पॉसिबल Relation कितना Relation बनाया जा सकता है, तो टू के पावर कितना हो जाएगा, टू के पावर टू इंटू थ्री यानी कि सिक्स हो जाएगा, तो Number of Relation आ जाएगा टू के पावर सिक्स। अच्छा, इस वाले केस में Relation इन ए हो या Relation on A हो या relation from A to A हो, तो इस वाले केस में Number of Relation का फार्मूला क्या था, number of relation, number of relation का फार्मूला क्या निकल के आया था, ऑन ए, है ना, number of relation on A is equal to two के पावर एन इंटू एन यानी एन का स्क्वायर। फॉर्मूला यही है, एम और एन की जगह दोनों में सेट में सेम ही एलिमेंट होगा तो एन इंटू एन लिख सकते हैं या एम इंटू एम लिख सकते हैं, तो टू के पावर एन स्क्वायर लिख सकते हैं या फिर टू के पावर एम स्क्वायर लिख सकते हैं। तो यहाँ पे एन क्या है, एन है number of elements, Number of elements in A, set A में कितना नंबर ऑफ एलिमेंट है वो डिनोट कर रहा है एन। अच्छा, ये तो फार्मूला हो गया जो मैंने आपको पिछले वीडियो में समझाया हुआ है। अब जैसे मान लो कोई क्वेश्चन ले लेते हैं, मान लो क्वेश्चन आ गया कि ए सेट में मान लो कि वन, टू और थ्री एलिमेंट है, तो नंबर ऑफ Relation कितना होगा, number of relation, relation, uh, from, sorry, number of relation in A, in A is equal to कितना हो जाएगा, टू के power, number of element in A कितना है, तीन एलिमेंट है, तो यहाँ फार्मूला क्या हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर यानी कि टू के पावर नाइन आ जाएगा, है ना। सो सॉल्व कर दोगे तो आपका आंसर हो जाएगा। तो ये सब हम लोगों ने पिछले वीडियो में पढ़ रखा है। आज हम लोग, और हमने ये भी देखा था कि एम्प्टी Relation क्या होता था, हमने यूनिवर्सल Relation की भी बात किया था। आज हम लोग बात करेंगे आइडेंटिटी Relation की और टाइप्स ऑफ Relation की, सही है ना। तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, हम लोग अगले टॉपिक पे आते हैं। तो अब देखो, एम्प्टी Relation और यूनिवर्सल Relation. एम्प्टी Relation किसको बोलते हैं? एम्प्टी Relation इन ए अगर बात करी जाए तो इसका मतलब Relation में एक भी एलिमेंट ना हो तो उसको हम लोग एम्प्टी Relation बोलते हैं। और अगर Relation जो है ए क्रॉस बी के बराबर आ जाए तो इसका मतलब वो यूनिवर्सल Relation है, है ना। देखो पहला हम लोगों ने पढ़ा था एम्प्टी Relation. एम्प्टी Relation किसको बोलते हैं? एम्प्टी Relation के लिए आर जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, फाई, मतलब Relation में कोई भी एलिमेंट ना हो। अच्छा, second universal relation, universal relation, universal relation किसको बोले थे? Relation जो है वो ए क्रॉस बी के बराबर हो जाए अगर relation from A to B है तो, और अगर ए टू ए है तो ए क्रॉस ए के बराबर हो जाए। अगर ए टू ए हुआ तो Relation जो है वो ए क्रॉस ए के बराबर होगा। ये ऐसा कब होगा? जब Relation on A है या Relation इन ए है। और अगर relation from A to B है तो Relation जो है वो ए क्रॉस बी के बराबर होना चाहिए, तब ये यूनिवर्सल Relation कहलाता है, सही ना। अच्छा, अब तीसरा हम लोग पढ़ेंगे, ये सब हम लोगों ने पिछले वीडियो में पढ़ रखा है, सही ना। आपने अगर वीडियो नहीं देखा तो वीडियो जरूर जाकर देख ले, मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, पूरा प्लेलिस्ट का लिंक। अच्छा, अब आते हैं हम लोग कुछ थर्ड वाले पे, identity relation. Identity relation, identity relation जिसको हम लोग आई ए बोलते हैं, ठीक है। आइडेंटिटी Relation क्या होता है वो जरा ध्यान से सुनना। जो हमारा Relation होगा, Relation होगा वो such that A comma A, A comma A, आप ऐसे लिख लो, A comma A belongs to R for all A belongs to set A. किसी Set ए की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, ये चीज होगा। अब इसका क्या मतलब है वो मैं आपको समझाता हूँ। देखो जैसे मान लो कि हमने एक क्वेश्चन लिया कि A Set में जो एलिमेंट है वन, टू और थ्री है, तो आइडेंटिटी Relation क्या होता है वो सुनना। तो Relation, आइडेंटिटी Relation क्या होगा, one comma one, two comma two, three comma three, सही ना। बस यही है आपका आइडेंटिटी Relation. यानी कि यहाँ पे अगर आप Relation इन ए की बात करें, यहाँ पर Relation इन ए की बात हो रही है ना, तो इसका मतलब ए क्रॉस ए में, ए क्रॉस ए में बहुत सारा एलिमेंट आएगा। ए क्रॉस ए में वन वन आएगा, वन टू आएगा, है ना, और ये आता रहेगा। कब तक आएगा, थ्री है ना, थ्री कॉमा थ्री तक आता रहेगा। इस तरह से बहुत सारा एलिमेंट्स आएगा। तो उस एलिमेंट्स में से अगर one one two two three three सिर्फ यही तीन आपको एलिमेंट्स दिखे Relation में, तो ये Relation क्या है, आइडेंटिटी Relation है। कहने का मतलब ये हुआ A Set में जितना भी एलिमेंट है सबका पेयर वाला ऑर्डर पेयर होना चाहिए, है ना। जैसे one one two two three three होना चाहिए, इसमें मान लो फोर होता है तो one one two two three three four four भी होना चाहिए। तो ये क्या है, आइडेंटिटी Relation है, है ना। ये क्या है, आइडेंटिटी Relation है। मान लो ऐसा आ गया कि आ, Set दिया है वन टू थ्री और, और ऐसा कुछ Relation है वन वन टू टू, तो क्या इसको हम आइडेंटिटी Relation बोलेंगे? नहीं बोलेंगे। क्यों? क्योंकि बोला गया था कि for all A belongs to A, यानी कि सभी का पेयर इसमें होना चाहिए और सिर्फ और सिर्फ यही होना चाहिए, इसके अलावा कुछ नहीं होना चाहिए। जैसे मान लो, तो ये तुम्हारा आइडेंटिटी Relation नहीं है। अच्छा मान लो ऐसा दिया हो one comma one, two comma two, three comma three, है ना, और इसके अलावा मान लो कुछ और भी आ गया, मान लो वन कॉमा टू भी आ गया, तो क्या ये आइडेंटिटी Relation है? नहीं, ये आइडेंटिटी Relation नहीं है। सिर्फ वन वन टू टू और थ्री थ्री, यानी कि जो एलिमेंट है उसी का पेयर वाला ऑर्डर पेयर होना चाहिए, बाकी का अदर कुछ नहीं होना चाहिए, सही ना। तो इसको हम लोग आइडेंटिटी Relation बोलेंगे। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया होगा कि आइडेंटिटी Relation किसको बोलते हैं, सही है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं अगले टॉपिक पे, यानी कि हमारा जो अगला टॉपिक है वो है रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव, है ना। लेकिन उससे पहले हम लोग कुछ क्वेश्चंस भी कर लेते हैं एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर 2 से। पिछले वीडियो तक हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 1 का 1 और सेकंड कंप्लीट किया था। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 स्टार्ट करते हैं। देखो आ, क्वेश्चन नंबर 2 में क्या है, तो उम्मीद है आप आइडेंटिटी Relation समझे होंगे, है ना। जो भी Set में एलिमेंट्स हो उसका पेयर सिर्फ होना चाहिए, उसके अलावा अदर कुछ नहीं होना चाहिए या फिर उससे कम कुछ नहीं होना चाहिए, सही है। अच्छा देखो क्वेश्चन नंबर 2 में, क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, let A be the set of all subsets of a boys school, है ना। ए क्या है, एक Set है। ए क्या है, एक Set है। किसका Set है, बॉयज स्कूल में जो स्टूडेंट्स है उसका Set है, है ना। आ, student, boys student of a school. A set क्या है? Boys students, students of a school. A क्या है? एक सेट है जिसमें बॉयज स्टूडेंट है उस स्कूल का। आगे बढ़ते हैं। So that the relation R in a given by, एक Relation दिया हुआ है, आ, वो इस तरह से दिया हुआ है कि R is equal to A comma B, यानी ऑर्डर पेयर इस प्रकार से होना चाहिए कि A comma B such that A is, A is sister of, sister of B, A is sister of B is empty relation, is empty relation, empty relation. तो उम्मीद आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। यहाँ क्वेश्चन वालों ये बोला है कि आप ये प्रूफ कीजिए कि ये जो Relation है ये एक एम्प्टी Relation होगा, ये आप प्रूफ कीजिए, सही है ना। तो सोचो Relation होता क्या है, जो सेट गिवन होगा उसका जो हम लोग Cartesian Product लेंगे उसी सेट के साथ उसी का पार्ट होना चाहिए। तो यहाँ पे देखो, अगर हम लोग मान ले थोड़ी देर के लिए कि A comma B, A comma B belongs to, belongs to R, सही है ना। अगर हम लोग ये मान ले कि ए कॉमा बी बिलोंग्स कर रहा है Relation को, सही है ना, तो यहाँ पे हमें ये बोलना पड़ेगा कि ए कॉमा बी ये दोनों के दोनों होना चाहिए किसमें, ए क्रॉस ए में होना चाहिए, यानी ए सेट में होना चाहिए, है ना। तो हम लोग बोलेंगे कि एक, आ, अगर हमने मान लिया कि A comma B belongs to R, that is A is, A is sister of, sister of B, हमें ये बोलना पड़ेगा। अगर ए कॉमा बी बिलोंग कर रहा है आर को, तो हमें ये बोलना पड़ेगा A is sister of B, but, but A comma B जो है वो बिलोंग नहीं करेगा किसको, ए क्रॉस ए को। क्यों? क्योंकि A is a sister of B. क्या यहाँ पे सभी बॉयज स्टूडेंट है, तो क्या कोई ऐसा ऑर्डर पेयर बनेगा कि पहला वाला जो हो वो दूसरे वाले का सिस्टर हो? ऐसा हो ही नहीं सकता, सही ना, क्योंकि सभी बॉयज हैं तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। इसलिए बोलेंगे ए कॉमा बी जो ए क्रॉस ए में बिलोंग ही नहीं करेगा तो ये चीजें इसमें नहीं आ सकता है, सही ना। सो, सो, ए कॉमा बी, ये एलिमेंट नहीं होगा Relation में, तो हम लोग बोलेंगे R is equal to five, यानी कि R is a, R is a empty relation, empty relation, ऐसा कोई ऑर्डर पेयर इसमें नहीं मिलेगा। और ये हो गया प्रूफ। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया होगा। चलिए सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन है, इसी का सेकंड है कि आर, आर डैश एक आर डैश सेट है A comma B, A comma B such that, such that the difference between, the difference, the difference between heights, between, between heights of A and B, of A and B is less than, is less than, less than 3 meters, 3 meter, सही ना। Is the universal relation, is the universal relation, universal relation. ये हमें प्रूफ करना है कि ये यूनिवर्सल Relation है। तो सोचो क्या बोला गया कि ए कॉमा बी हमें इस तरह से ऑर्डर पेयर लेना, लेना है कि the difference between the heights of A and B is less than 3 metre. तो हम लोग ए और बी कहाँ ढूंढेंगे, तो सेट ए में ढूंढेंगे, क्योंकि इसी की बात हो रही है, है ना, इसी सेट से हम लोग Relation निकालेंगे। तो जब ए क्रॉस ए करेंगे तो हर एक एलिमेंट में ऑर्डर पेयर मिलेगा, यानी कि ए और बी ये दोनों को दोनों स्टूडेंट होगा। वो कैसा स्टूडेंट होगा, बॉयज स्टूडेंट होगा। तो चाहे बॉयज स्टूडेंट हो चाहे गर्ल्स स्टूडेंट हो, कोई भी दो स्टूडेंट का हाइट का जो डिस्टेंस है, हाइट का जो डिफरेंस है वो 3 मीटर से कम ही तो होगा। 3 मीटर तो बहुत ज़्यादा होता है, सही ना। तो यहाँ पे बोला किसी भी दो स्टूडेंट का जो हाइट का डिफरेंस है लेस देन 3 मीटर, 3 मीटर से कम होना चाहिए। तो इसमें जितना भी ए क्रॉस ए में जो स्टूडेंट का ऑर्डर पेयर बनेगा, उन सभी स्टूडेंट के, दो स्टूडेंट के बीच का, किसी भी दो स्टूडेंट को आप उठा लो, उसका हाइट का डिफरेंस जो है वो 3 मीटर से ही कम होगा, क्योंकि 3 मीटर बहुत ज़्यादा होता है, बहुत बड़ा होता है 3 मीटर, तो हमेशा उससे कम रहेगा। तो इसका मतलब ये हुआ, हम लोग बोलेंगे कि A comma A, A comma B है ना, belongs to R as, for all, for all A com A belongs to A comma B belongs to A, A comma B belongs to A, यानी कि ए कॉमा बी ये ऑर्डर पेयर Relation को बिलोंग करेगा सभी for all A comma B belongs to A, सही ना। जो भी स्टूडेंट्स होंगे वो सभी जो ए में होंगे उन सभी का ये ऑर्डर पेयर मिलेगा। इसका मतलब ये हुआ कि R, R, so R is a, so R is an universal relation, यानी कि सभी का सभी ऑर्डर पेयर इसमें आ जाएगा Relation में। कोई भी दो स्टूडेंट का डिफरेंस हमेशा 3 मीटर से कम ही होगा, तो Relation में सभी के सभी ऑर्डर पेयर आ जाएगा। So R is an universal relation. आप यहाँ पर ऐसा लिख सकते हो कि as, uh, difference between any two student, आप यहाँ पर लिख सकते हो difference between, difference between any two student, any two students, students must be, uh, difference of height, difference of height, Between any two student must be less than less than three metre, है ना, हमेशा तीन मीटर से कम होगा किसी भी दो स्टूडेंट के हाइट का डिफरेंस। इसीलिए सेट आर में सभी एलिमेंट्स आ जाएगा, यानी जो ए क्रॉस ए में है। तो हम लोग बोलेंगे R is an universal relation, सही है। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया होगा, है ना। और अगर Relation में ए क्रॉस ए का सभी एलिमेंट आ रहा है तो वो यूनिवर्सल Relation कहलाता है, है ना। तो ये था इसका डेफिनेशन और ये रहा क्वेश्चन। तो अब हम लोग आते हैं अगले क्वेश्चन पे, यानी क्वेश्चन नंबर थ्री पे। तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए अब हम लोग बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे, यानी क्वेश्चन नंबर थ्री पे। देखो क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, क्वेश्चन नंबर थ्री इसमें लिखा let A is equal to one two three, एक सेट दिया हुआ है ए, इसमें एलिमेंट है one two and three, total तीन एलिमेंट है। And R be a relation on A, है ना, Relation on A ऐसा लिखा है, Relation on A, तो आप समझ गए ए क्रॉस ए का ही Subset होगा। Relation on A defined by, relation on A defined by, defined by इस तरह से डिफाइंड किया हुआ, ए रिलेटेड टू बी, सही ना, ए रिलेटेड टू बी ऐसे पढ़ते हैं इसको, A related to B implies and implied by A is equal to B. तो ये तो आइडेंटिटी Relation का है ना डेफिनेशन है, so that R is an identity relation, so that, so that R is an identity relation, identity relation. तो देखो हमें क्या करना है वो सुनना, आर ऑन ए यानी कि Relation on ए की बात हो रही है, डिफाइंड बाय इस तरह से Relation आपको लेना है कि ए और बी का जो ऑर्डर पेयर होना चाहिए उनमें ए और बी दोनों बराबर होना चाहिए। तो इसका मतलब ये हुआ कि आर में हम लोग कौन कौन सा एलिमेंट ले सकते हैं, तो बिल्कुल वन कॉमा वन ले सकते हैं, क्योंकि ऐसा ऑर्डर पेयर लेना है, ऐसा ऑर्डर पेयर लेना है कि वो दोनों क्या रहे, बराबर रहे। तो हम लोग क्या क्या ले सकते हैं, वन वन ले सकते हैं, है ना, वो टू टू ले सकते हैं हम लोग, और थ्री थ्री ले सकते हैं, है ना। तो so R is R is an identity relation, identity relation, ठीक है। तो आर को हमने Roster Form में लिखा तो हमें क्या मिला, आइडेंटिटी Relation मिला, क्योंकि जो यहाँ पे एलिमेंट है उसी का पेयर यहाँ पे दिख रहा है अकॉर्डिंग टू Relation का डेफिनेशन जो दिया हुआ है क्वेश्चन में। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया होगा, सिर्फ यही एलिमेंट्स मिलेगा, दूसरा कोई एलिमेंट्स नहीं है जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करे, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर थ्री हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर में देखो, क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, Question number four, let R be a relation from Q into Q. Q into Q का मतलब यानी कि rational number to rational number, Q denote करता है रैशनल नंबर को, ठीक है। रैशनल टू रैशनल बात करना, डिफाइंड बाय आर, और आर दिया हुआ है, आर दिया हुआ है कुछ इस तरह से कि A comma B, A comma B such that A comma B belongs to Q, A comma B belongs to Q, यानी ए और बी दोनों के दोनों रैशनल नंबर होना चाहिए, and and A minus B belongs to Z, और ए माइनस बी क्या होना चाहिए, जेड को बिलोंग करना चाहिए, है ना। अच्छा ये दिया हुआ है, ये कंडीशन है। तो सो that हमें प्रूफ करना है, पहला क्या प्रूफ करना है कि A comma B belongs to R, A comma A belongs to R, A comma A belongs to R for all, for all, for all A belongs to Q, A belongs to Q, सही ना। आ, ये जो चीज़ें ये प्रूफ करना है, ठीक है। अच्छा दूसरा क्या प्रूफ करना है, ये सब एक एक लाइन का प्रूफ है, मैं आपको बता देता हूँ, पहले क्वेश्चन लिख लो। A comma B belongs to R, belongs to R implies B comma A also belongs to R, ठीक है। तीसरा, तीसरा है A comma B belongs to R, belongs to R comma B comma C belongs to R implies that A comma C also belongs to R, ठीक है। ये तीन चीजें हमें प्रूफ करना है, तो सुन लो एक एक चीज करके। देखो हमें Relation Q into Q देखना है, यानी कि जो भी आर में जो एलिमेंट्स होंगे वो Q into Q का ही Subset होना चाहिए, यानी कि relay rational number to rational number, सही ना। अब आप बोलोगे रैशनल नंबर क्या होता है, तो रैशनल नंबर कैसे है, जैसे मान लो टू बाई थ्री है, फाइव है, सेवन है, सेवन बाई थ्री है, ये सभी क्या है, रैशनल नंबर है। कहने का मतलब रूट में नहीं होना चाहिए, पाई वगैरह ना हो, ये सभी क्या है, रैशनल नंबर है, ठीक है। इंटीजर भी रैशनल है, है ना, सभी इंटीजर भी रैशनल होता है। तो देखो यहाँ पे हमें पहला ये प्रूफ करना है कि ए कॉमा ए बिलोंग करेगा आर को for all A belongs to Q। बोला गया है कि कोई भी आप एक नंबर उठा लो, सही ना, वो नंबर क्या है, रैशनल नंबर है, तो उसका जब हम लोग उसी के साथ पेयर लेंगे तो वो जो पेयर होगा वो Relation में ही मिलेगा, ये हमें प्रूफ करना है। और Relation कैसा है, ये है, देख लो Relation कैसा है कि ए कॉमा बी होना चाहिए, जहां पे ए और बी दोनों को दोनों रैशनल नंबर होना चाहिए, और उन दोनों को घटाने पर जेड मिलना चाहिए, जेड बोले तो इंटीजर मिलना चाहिए, सही ना। तो जैसे देखो हम लोग इस पे एग्जाम्पल लेते हैं। देखो मैं आपको इसको समझाता हूँ, इस चीज़ को प्रूफ कैसे आप करोगे कि यहाँ पे जब आप Relation निकालोगे, Relation सही है ना, कैसा Relation लेना, वन ए कॉमा ए, तो अगर हमने ए कॉमा ए लिया, अगर हमने if if a comma a, a comma a, if a comma a है ना बिलोंग्स टू आर, अगर ए कॉमा ए बिलोंग किया आर को तो जरूर उन दोनों को जब माइनस करेंगे तो इंटीजर होना चाहिए, है ना। तो इम्प्लाइज, तो that is that is a minus a is equal to zero, जो जीरो क्या होता है, इंटीजर होता है, है ना। इसके अकॉर्डिंग हमें नंबर मिलना चाहिए, यानी कि जो भी ऑर्डर पेयर हमने लिया है जिसके बारे में बोला है कि वो Relation में है, तो इस कंडीशन को फॉलो करना चाहिए। तो हमने क्या किया, इस ऑर्डर पेयर को इसमें रखा, रखने के बाद हमें क्या मिला, जीरो मिला, और जीरो क्या है, एक इंटीजर है, तो वो जीरो क्या बिलोंग कर रहा है, इंटीजर को, तो यहाँ भी बिलोंग कर रहा है इंटीजर को। इसका मतलब ये हुआ कि ये हो गया प्रूफ, बिल्कुल सही बोल रहा है कि ए कॉमा ए बिलोंग करेगा आर को, यानी ऐसा कोई भी हम लोग नंबर लेंगे तो उसको जब माइनस करेंगे तो हमेशा क्या मिलेगा, इंटीजर मिलेगा। तो ये ऑर्डर पेयर Relation में होगा। तो वही बोला है कि a comma a is belongs to R, तो बोलेंगे यस, है ना, ये हो गया प्रूफ, ये बिल्कुल सही है। अच्छा, अब अगले पे आते हैं। देखो यहाँ पे बोला कि ए कॉमा बी बिलोंग किया अगर आर को, अगर ए कॉमा बी आर को बिलोंग कर रहा है तो जरूर बी कॉमा ए भी आर को बिलोंग करेगा। तो ये हम कैसे देखेंगे, तो सुनना, ए कॉमा बी अगर आर को बिलोंग किया तो इसका मतलब ये हुआ कि जरूर ए माइनस बी करेंगे तो एक इंटीजर आया होगा। तो हम लोग बोलेंगे कि let a comma b belongs to R, अगर ए कॉमा बिलोंग किया आर को तो that is that is a minus b belongs to Z. तो ए कॉमा बी अगर आर को बिलोंग किया होगा तो 100% ए माइनस बी करने पर इंटीजर आया होगा, सही है। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे बी कॉमा ए ले लेते हैं, तो बी कॉमा ए को हम क्या बोल सकते हैं, बी कॉमा ए भी क्या करेगा, बिलोंग करेगा आर को। क्यों? क्योंकि अगर हम लोग बी कॉमा ए करें तो ये भी क्या मिलेगा, इंटीजर ही मिलेगा। जैसे मान लो वहां पे यहाँ पे टू और थ्री होता तो टू माइनस थ्री करते तो माइनस वन मिलता, तो माइनस वन भी इंटीजर है। और अगर इसी को उल्टा कर दें, थ्री और टू कर दें तो थ्री और टू यानी थ्री माइनस टू करेंगे तो वन आएगा, वो भी क्या है, इंटीजर है। इसका मतलब ये हुआ कि टू माइनस थ्री करेंगे तो भी इंटीजर आएगा, थ्री माइनस टू करेंगे तो भी इंटीजर आएगा। तो हंड्रेड परसेंट अगर ये बिलोंग कर रहा है आर को तो हंड्रेड परसेंट ये भी बिलोंग करेगा आर को, सही है ना, क्योंकि ये कंडीशन फॉलो कर रहा है, सही है। तो ये भी हो गया प्रूफ्ड, है ना, इसके अकॉर्डिंग। अच्छा, तो यहाँ पे देखो a comma b belongs to R और b comma c belongs to R. Question वालों ने ये बोला कि ये ऑर्डर पेयर आर में है और ये भी ऑर्डर पेयर आर में है, तो आप ये प्रूफ कीजिए कि ए कॉमा सी भी आर में होना चाहिए, ठीक है। देखो कैसे, अगर ए कॉमा बी बिलोंग कर रहा है आर को तो इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ए कॉमा बी बिलोंग कर रहा है आर को, तो that is कि a माइनस बी बिलोंग करेगा z को, है ना, ये कंडीशन फॉलो कर रहा होगा तभी तो Relation में है। And and b comma c ये भी बिलोंग कर रहा है r को, है ना, इसका मतलब ये हो कि that is कि b कॉमा a ये भी बिलोंग करेगा z को, सही है। और अगर हम लोग इन दोनों को, सॉरी b कॉमा c होगा ना यहाँ पे, b कॉमा c, अगर हम इन, अगर ये इंटीजर है और ये भी इंटीजर है, इन दोनों को ऐड कर दें, इन दोनों को ऐड कर दें, जैसे मान लो a माइनस बी और प्लस में b माइनस सी कर दें, तो ये भी बिलोंग करेगा z को, क्योंकि दो इंटीजर को ऐड करेंगे, दो इंटीजर को ऐड करेंगे तो इंटीजर ही आएगा। तो यहाँ से देखो b और b कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा a माइनस सी, तो a minus c belongs to z, और ये हो गया प्रूफ्ड। यानी कि अगर a माइनस सी बिलोंग कर रहा है z को तो है ना, तो a कॉमा c भी बिलोंग करेगा r को, है ना। तो यहाँ पे बोलेंगे कि a comma c belongs to R, और ये हो गया प्रूफ्ड। यानी कि यहाँ पे ये सब चीजें समझने वाली बात है, सही है। एक बार मैं आपको फिर से समझाने की कोशिश करता हूँ। Relation का कुछ कंडीशन ये दिया हुआ है, बोला हुआ है कि अगर ये ऑर्डर पेयर हुआ आर में तो ये ऑर्डर पेयर इसको सेटिस्फाई करेगा, मतलब कि उन दोनों नंबर का जो डिफरेंस है वो इंटीजर होना चाहिए। क्वेश्चन वालों ने आप प्रूफ बोला कि प्रूफ कीजिए कि a कॉमा ए आर में बिलोंग करेगा चाहे a कोई भी रैशनल नंबर हो। तो देखो इसका मतलब a कॉमा ए बिलोंग कर रहा है आर को, तो हम लोग क्या करेंगे, a को a से माइनस करके देखेंगे, अगर इंटीजर आया तो डेफिनेटली बिलोंग करेगा आर को, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमने a को a से माइनस किया तो आया जीरो, जीरो क्या है इंटीजर है, तो हंड्रेड परसेंट आर को बिलोंग करेगा, मतलब ये सही है। अच्छा, a कॉमा, इसने ये बोला कि a कॉमा बी अगर आर को बिलोंग कर रहा है तो इंप्लाइज दैट, तो जरूर b कॉमा ए भी आर को बिलोंग करेगा। तो कैसे, अगर a कॉमा बी आर को बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि a माइनस बी करने पर इंटीजर आ रहा होगा, तो हमने मान लिया कि a comma b belong to R, इसका मतलब कि a minus b belongs to Z। तो हमने क्या किया, हमने क्या किया, b माइनस ए करके देखा, तो चूंकि a माइनस बी इंटीजर आ रहा है तो b माइनस ए भी तो इंटीजर आएगा, उसी नंबर को हम लोग उल्टा करके लिख दें तो हाँ नंबर नेगेटिव में आएगा लेकिन आएगा तो इंटीजर ही। तो b माइनस ए भी बिलोंग करेगा आर को, क्यों, क्योंकि b minus a also belongs to Z। अच्छा, यहाँ पर देखो बोला गया कि ये ऑर्डर पेयर आर में है और ये भी ऑर्डर पेयर आर में है, तो आप ये प्रूफ कीजिए कि ए कॉमा सी भी बिलोंग करेगा आर को। तो अगर ये दोनों ऑर्डर पेयर आर में है तो इसका मतलब ए माइनस बी करने पर इंटीजर आया होगा, तो हमने मान लिया कि a minus b belongs to integer, और b minus b comma c भी बिलोंग कर रहा है आर को, तो hundred percent b minus c भी इंटीजर रहा होगा, है ना। और अगर हम लोग इसको ऐड कर दें, ऐड कर दें तो क्या मिलेगा, ए माइनस सी बच जाएगा। तो दो इंटीजर को ऐड करेंगे तो रिजल्ट भी इंटीजर होगा, तो यहाँ पे a माइनस बी और प्लस बी माइनस सी, ये दोनों के दोनों इंटीजर है, तो ये भी बिलोंग करेगा z को, यानी कि इंटीजर को बिलोंग करेगा। तो यहाँ से इसको सॉल्व करने पर a माइनस सी आया, तो a minus c also belongs to z, और अगर a माइनस सी बिलोंग कर रहा है z को तो जरूर a कॉमा सी बिलोंग करेगा r को, और ये हो गया प्रूव्ड।
है ना। तो उम्मीद अब आपको ये समझ में आया होगा। देखो आपको एक बार समझ में नहीं आया, दो तीन बार इस चीज़ को समझो, दो तीन बार देखो, आपको समझ में आ जाएगा, है ना। क्योंकि हो सकता है इस तरह की चीज़ें आप पहली बार पढ़ रहे हो तो हो सकता है कि समझ में ना आए, तो एक दो बार तीन बार रिपीट करके देखो, समझ में आ जाएगा। और नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, आगे क्वेश्चन देखो, पीछे वाली चीज़ें भी धीरे धीरे समझ में आना स्टार्ट कर देगा। तो अब देखो, अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव करने से पहले हमें कुछ थ्योरीज देखना होगा, यानी कि टाइप्स ऑफ Relation की बात करेंगे, जिसमें हम लोग सिमेट्रिक, है ना, सॉरी रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव Relation की बात करेंगे, ठीक है। यानी कि अब आ रहा है बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट, जहां से क्वेश्चन आता ही आता है, यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट बनेगा ही बनेगा। तो पहले इन सभी का हम लोग डेफिनेशन को समझेंगे, उसके बाद हम लोग क्वेश्चंस को करेंगे। देखो आ, अब हमारा है टाइप्स ऑफ Relation, ठीक है, टाइप्स ऑफ Relation. तो बेसिकली हम लोग यहाँ पे तीन टाइप को पढ़ने वाले हैं। यहाँ पे रिफ्लेक्सिव Relation, रिफ्लेक्सिव Relation. अब रिफ्लेक्सिव Relation क्या होता है तो वो सुन लो। रिफ्लेक्सिव Relation किसको बोले, और यहाँ पे हम जो भी बात कर रहे हैं किसी Set ए में बात कर रहे हैं, है ना। Types of relation, relation in A, relation in A, हम लोग जो भी बात कर रहे हैं किसी Set ए में हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। तो देखो रिफ्लेक्सिव Relation क्या होता है वो जरा ध्यान से सुनना। पहली बात तो ये नॉन एम्प्टी सेट होना चाहिए, non empty set, non empty set. जिस सेट का हम लोग रिफ्लेक्सिव देख रहे हैं वो नॉन एम्प्टी होना चाहिए। दूसरी चीजें कि ए कॉमा ए जो ऑर्डर पेयर होना चाहिए वो बिलोंग करेगा आर को, for all, for all A belongs to A. कहने का मतलब ये हुआ कि ए कॉमा ए यानी कि जो भी Set ए में एलिमेंट्स होगा उसका पेयर खुद के साथ वो बिलोंग करेगा आर को, सभी ए के वैल्यू के लिए जो बिलोंग करेगा Set ए को। जैसे एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में मान लो ए सेट दिया हुआ है वन टू एंड थ्री, तो यहाँ पे तीन एलिमेंट है, तो Relation क्या होगा, यानी कि रिफ्लेक्सिव Relation की बात करें आर वन, तो one one comma two two comma three three ये होना चाहिए, सही ना। तो अगर one one two two three three है इसमें तो इसको क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्सिव Relation बोलेंगे, सही है ना। और इसके अलावा भी कुछ और भी हो सकता है, जैसे मान लो कि हमने एक दूसरा Relation लिया one one two two थ्री थ्री, और एक और इसी का ए क्रॉस ए का ही, ए क्रॉस ए का ही हम लोग पार्ट ले लेते हैं, मान लो वन कॉमा टू ले लिए, तो ये भी रिफ्लेक्सिव Relation कहलाएगा, क्योंकि इसमें one one two two three three यानी कि इसमें जो भी एलिमेंट है सभी का पेयर यहाँ पे अवेलेबल है, तो ये रिफ्लेक्सिव Relation है। ये भी रिफ्लेक्सिव है, ये भी रिफ्लेक्सिव है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे मान लो आर थ्री ले लेते हैं, इसमें रख लेते हैं one one comma two two comma one comma two और थ्री कॉमा वन कर लेते हैं, मान लो ऐसा कर लिए, तो क्या ये रिफ्लेक्सिव Relation है? तो ये रिफ्लेक्सिव Relation नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें वन वन तो है, टू टू भी है, लेकिन इसमें थ्री थ्री नहीं है। तो इसमें आप देखोगे तो ये क्या है, रिफ्लेक्सिव नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि थ्री थ्री इसमें बिलोंग नहीं कर रहा है। अच्छा, आर फोर में, आर फोर मान लो ऐसे ले लेते हैं कि वन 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 और थ्री टू और थ्री थ्री और यहाँ पे ले लेते हैं टू कॉमा थ्री। तो क्या ये रिफ्लेक्सिव है? तो ये रिफ्लेक्सिव Relation नहीं है, क्योंकि इसमें वन वन है, थ्री थ्री है, लेकिन टू टू इसमें नहीं है। तो उम्मीद अब आपको ये समझ में आया होगा कि रिफ्लेक्सिव Relation किसको बोलते हैं। अब आपके दिमाग में एक चीज़ और आ रहा होगा कि सर आपने इसको तो आपने आइडेंटिटी Relation बोला था, तो आइडेंटिटी Relation क्या होता है? यूनिक होता है। आइडेंटिटी Relation कैसा होता है? यूनिक। आइडेंटिटी Relation में आइडेंटिटी आइडेंटिटी Relation जो है वो कैसा होता है? यूनिक होता है, मतलब एक ही आइडेंटिटी Relation हो सकता है किसी सेट का। तो यहाँ पे ये जो आर वन है इसको हम आइडेंटिटी Relation बोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसको हम आइडेंटिटी Relation नहीं बोल सकते, क्योंकि आइडेंटिटी Relation में क्या था कि जो सेट में एलिमेंट है उसी का पेड़ सिर्फ होना चाहिए, ना उससे कम ना उससे ज़्यादा। तो इसमें देखो उससे ज़्यादा है, है ना, और इसमें उससे कम है, तो ये सभी आइडेंटिटी Relation नहीं है, लेकिन ये क्या है? आइडेंटिटी Relation है। तो यहाँ से ये समझ में आया कि जितना भी आइडेंटिटी Relation होता है वो सभी के सभी रिफ्लेक्सिव भी कहलाएगा, लेकिन सभी रिफ्लेक्सिव Relation आइडेंटिटी नहीं हो सकता। सही है ना, ये आपको ध्यान रखना है। यानी कि सभी आइडेंटिटी Relation रिफ्लेक्सिव हो सकता है, लेकिन सभी रिफ्लेक्सिव Relation आइडेंटिटी हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, हम लोग कुछ नहीं कह सकते। जैसे देख लो यहाँ पे ये रिफ्लेक्सिव भी है और ये आइडेंटिटी भी है। यहाँ देखो ये रिफ्लेक्सिव तो है लेकिन ये आइडेंटिटी नहीं है, सही है ना। क्यों नहीं आइडेंटिटी है? क्योंकि one one two two three three के अलावा भी कुछ नंबर आ गया। तो उम्मीद अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि आइडेंटिटी Relation और रिफ्लेक्सिव Relation में क्या डिफरेंस है, ठीक है। अच्छा, अब अगर मान लो एक और सेट ले लेते हैं आर फाइव, अगर एक एम्प्टी सेट ले लेते हैं, क्या ये empty set identity sorry reflexive relation है? तो ये रिफ्लेक्सिव Relation नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर कोई एलिमेंट ही नहीं है। पहली बात तो ये नॉन एम्प्टी सेट है, नॉन एम्प्टी सेट है तो यहाँ पे कुछ ना कुछ तो होना ही चाहिए, वो भी कैसा होना चाहिए? नॉन एम्प्टी सेट है यानी कि सेट में कुछ ना कुछ एलिमेंट होगा तो उसी का पेड़ यहाँ पे होना चाहिए। यहाँ पे तो एक भी एलिमेंट नहीं है, इसका मतलब जो Null Set है वो रिफ्लेक्सिव नहीं होता है, है ना। Null set not a reflexive relation.
Null set, null set not a reflexive relation, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है, Null Set जो है वो रिफ्लेक्सिव नहीं होता है, सही ना। ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जा चुका है। Null Set क्यों रिफ्लेक्सिव नहीं होता है, क्योंकि अगर कोई यहाँ पे रिफ्लेक्सिव Relation तभी बात करेंगे जब वो नॉन एम्प्टी सेट हो, तो सेट में कुछ ना कुछ एलिमेंट होगा और अगर कुछ ना कुछ एलिमेंट है तो उसका पेड़ यहाँ पे होना चाहिए, तभी उसको हम क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्सिव Relation बोलेंगे। और ऐसा यहाँ पे नहीं है क्योंकि Null Set है, कोई भी ऑर्डर पेयर नहीं मिलेगा। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा कि Null Set रिफ्लेक्सिव Relation नहीं है। तो ये था कहानी रिफ्लेक्सिव Relation की। अब हम लोग बात करते हैं सिमेट्रिक की, ठीक है। तो देखो सिमेट्रिक मैं इधर बताता हूँ, देखो सिमेट्रिक Relation ले लेते हैं, ठीक है। दूसरा है सिमेट्रिक, तो ध्यान से समझना कि बहुत ज़्यादा बच्चे यहीं पे कंफ्यूज करते हैं ना, सिमेट्रिक, सिमेट्रिक Relation. तो सिमेट्रिक Relation किसको बोलेंगे, तो देखो आ, यहाँ भी आप देख लो कि आ, सेट कैसा होना चाहिए, non empty set, non empty set. दूसरी चीज है कि जो हमारा ऑर्डर पेयर है ए कॉमा बी, अगर ये बिलोंग कर रहा है आर को, इफ, है ना, यहाँ पे लिखेंगे if, if A comma belongs to R then, then B comma A, B comma A also belongs to R. अगर ए कॉमा बी बिलोंग कर रहा है आर को तो बी कॉमा ए भी बिलोंग करना चाहिए आर को, तभी उसको हम सिमेट्रिक Relation बोलेंगे, सही है ना। अब देखो, अब मैं आपको कुछ एग्जाम्पल दिखाता हूँ। जैसे मान लो इसी एग्जाम्पल पे बात करें, सही ना, इसी एग्जाम्पल को उठा लेते हैं और क्या हम लोग चेक करेंगे क्या ये सिमेट्रिक Relation है या नहीं है। जैसे मान लो पहले वाले एग्जाम्पल की बात करें तो अब देखो यहाँ पे क्या बोला गया था, इफ यानी कि यदि ए कॉमा बी बिलोंग कर रहा है आर को तब हमें बी कॉमा ए देखना है, और अगर ए कॉमा बी नाम का कुछ मिले ही नहीं तो क्या बी कॉमा ए हम लोग चेक करेंगे, नहीं। जैसे मान लो ए कॉमा बी यानी कि ये दो अलग अलग नंबर हैं, तो अगर ये दोनों अलग अलग नंबर है तो जब तक ऐसा कोई ऑर्डर पेयर हमें Relation में नहीं दिखेगा तब तक हम ये चेक नहीं करेंगे। अगर ये दिखेगा तभी ये चेक करेंगे, चूंकि लगा हुआ है if, if A comma B belongs to R then B comma A belongs to R, सही है ना। तो यहाँ पे देखो मान लो कि यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल ले ही लेते हैं, इसी इसी क्वेश्चन को ले लेते हैं, one two three, one comma two comma three. अब यहाँ पे मान लो Relation वन ले लेते हैं, इसमें ले लिया हमने one one two two three three, है ना, और लिख के ये छोड़ दिया। अब आप बताओ क्या ये Relation सिमेट्रिक है? तो सिमेट्रिक के लिए आपको क्या चेक करना है, आपको ऐसा ऑर्डर पेयर ढूंढना है जो ए कॉमा बी जैसा हो। ए कॉमा बी जैसा बोलने का मतलब दोनों डिफरेंट हो। क्या यहाँ दोनों डिफरेंट है? नहीं। क्या यहाँ दोनों डिफरेंट है? नहीं। क्या यहाँ दोनों डिफरेंट है? नहीं। अगर यहाँ पे कोई भी ऐसा ऑर्डर पेयर है ही नहीं तो ये हम लोग नहीं ढूंढेंगे और उसको बोल देंगे वो सिमेट्रिक है। मतलब अगर ऐसा हुआ तब ये ढूंढना है, और अगर नहीं हुआ तो सिमेट्रिक है। तो यहाँ पे ए कॉमा बी जैसा कोई एलिमेंट इसमें है ही नहीं। ए कॉमा बी बोलने का मतलब दोनों एलिमेंट अलग अलग होना चाहिए, यहाँ पे दोनों सेम सेम है तो ये सिमेट्रिक है, सही ना। ऐसा कोई ऑर्डर पेयर यहाँ पे है ही नहीं तो हम क्या चेक करें, तो इसका मतलब ये सिमेट्रिक है, अगर नहीं है तो वो सिमेट्रिक है माना जाएगा। अच्छा, अब अगर आर टू की बात करते हैं, आर टू की, तो मान लो ऐसा हम ले ले लिया one comma one, two comma two, three comma three, और एक और ले लेते हैं वन कॉमा टू, और यहाँ पे ले लेते हैं टू कॉमा वन, ठीक है, ऐसा हमने ले लिया एक। अब आप बताओ क्या ये सिमेट्रिक है? तो आप सुनना, आप क्या करोगे, आप ऐसा ऑर्डर पेयर ढूंढोगे। ऐसा ऑर्डर पेयर बोलने का मतलब जो दोनों डिफरेंट हो, तो ये तो है ही नहीं, ये डिफरेंट नहीं है, डिफरेंट नहीं है, डिफरेंट नहीं, ये है डिफरेंट। तो वन कॉमा टू डिफरेंट है, तो वन कॉमा टू अगर इसमें है तो टू कॉमा वन भी होना चाहिए, है ना। ए कॉमा बी है तो बी कॉमा ए भी होना चाहिए, तो वन कॉमा टू इसमें है और यहाँ पे आप देखो टू कॉमा वन भी है, इसका मतलब यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये आ, आपका सिमेट्रिक है, सही है ना, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं। आर थ्री मान लो ले लेते हैं। आर थ्री में हमने ले लिया one comma one, one comma one, सही ना, और इसको लिख के छोड़ दिया। क्या ये सिमेट्रिक है? तो सिमेट्रिक के लिए आपको क्या ढूंढना है कि ए कॉमा बी ऐसा ऑर्डर पे ढूंढना है, और अगर नहीं मिले तो, नहीं मिले तो वो सिमेट्रिक है, सही ना। तो क्या इसमें ए कॉमा बी जैसा कोई ऑर्डर पेयर है? ए कॉमा बी जैसा बोलने का मतलब दोनों डिफरेंट होना चाहिए, तो क्या यहाँ पर डिफरेंट है? नहीं, तो ये सिमेट्रिक है, है ना। तो यहाँ पे ये सिमेट्रिक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लो आर फोर ले लेते हैं। आर फोर हमने ले लिया इस तरह से one one two two three three one three one और टू टू थ्री कर लेते हैं, और यहाँ पे ले लेते हैं वन थ्री, सही ना। और इस तरह से हमने यहाँ पे एक Relation दिया। अब बताओ क्या ये सिमेट्रिक है? तो देखो सिमेट्रिक के लिए हमें क्या करना है, डिफरेंट वाला ऑर्डर पेयर को देखना है। तो यहाँ पे डिफरेंट नहीं है, इसको नहीं देखेंगे, इसको नहीं देखेंगे, हाँ इसको देखेंगे। थ्री कॉमा वन है इसमें, तो जरूर वन कॉमा थ्री इसमें होना चाहिए, तो वन कॉमा थ्री है, यानी यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। टू कॉमा थ्री ये भी डिफरेंट है, तो थ्री कॉमा टू भी होना चाहिए। क्या यहाँ पे कहीं पे भी थ्री कॉमा टू है? नहीं है, इसका मतलब ये सिमेट्रिक नहीं है, ये सिमेट्रिक नहीं हुआ, सही है ना। अच्छा, अब अगर मान लो एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, आर फाइव हमने एक Null Set ले लिया, है ना, एक Null Set ले लिया, क्या ये सिमेट्रिक है? तो बिल्कुल है सिमेट्रिक। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमें क्या ढूंढना है, ऐसा ऑर्डर पेयर ढूंढना है जिसमें क्या हो कि दोनों डिफरेंट हो।
यहाँ तो कोई ऐसा ऑर्डर पेयर है ही नहीं, तो इसका मतलब ये क्या है, सिमेट्रिक है। तो इसका मतलब ये भी सिमेट्रिक है, यानी कि Null Set जो है वो सिमेट्रिक होता है, है ना। तो यहाँ पे बोलेंगे null set, null set is a symmetric relation, symmetric relation. आपको ये याद रखना कि Null Set जो होता है वो एक सिमेट्रिक Relation होता है, सही ना, ये याद रखना है। लेकिन Null Set जो है वो रिफ्लेक्सिव नहीं होता है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए, तो उम्मीद है आपको ये सिमेट्रिक और रिफ्लेक्सिव दोनों समझ में आ गया होगा कि सिमेट्रिक में क्या है कि अगर डिफरेंट वाला ऑर्डर पेयर अगर Relation में है तो इसका उल्टा भी उसमें होना चाहिए, सही ना। और अगर डिफरेंट वाला ऑर्डर पेयर है ही नहीं तो हम लोग उसकी बात ही नहीं करेंगे, हम लोग बोलेंगे वो सिमेट्रिक है। क्योंकि यहाँ पे इफ और then लिखा है कि इफ यदि ऐसा हुआ तो ये ढूंढना है, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो ढूंढने की जरूरत ही नहीं है, वो सिमेट्रिक हो जाएगा, सही ना। चलिए अब हम लोग आते हैं अपने आ, अगला टॉपिक जो हमारा है ट्रांजिटिव Relation, सही ना। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, हम लोग ट्रांजिटिव पे बात करते हैं। चलिए, तो अब हम लोग बात करेंगे ट्रांजिटिव Relation की। तो देखो रिफ्लेक्सिव Relation में क्या होता है, रिफ्लेक्सिव में क्या है कि जो भी Set हो, एक तो नॉन एम्प्टी होना चाहिए, साथ ही साथ जो Relation है उसमें जो ऑर्डर पेयर है वो जो Set होगा उसी का, है ना, ऑर्डर पेयर होना चाहिए उसी के साथ, तभी हम लोग रिफ्लेक्सिव बोलते हैं। सिमेट्रिक में क्या है, इफ और then का कंडीशन है कि अगर कोई डिफरेंट ऑर्डर पेयर उसमें है तो उसका उल्टा भी उसमें होना चाहिए। अच्छा, अब हम लोग थर्ड पे आते हैं, थर्ड पे, थर्ड नंबर क्या है, ट्रांजिटिव Relation. ट्रांजिटिव Relation, तो ट्रांजिटिव Relation किसको बोलेंगे? देखो ट्रांजिटिव Relation में क्या है वो सुनना कि if if A comma B, A comma B belongs to R, मतलब यदि ए कॉमा बी बिलोंग कर रहा है आर को, and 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 B comma A, B comma A belongs to R, यदि दो order pair A comma B और sorry B comma C, A comma B और बी कॉमा सी, देखो ए कॉमा बी है और बी कॉमा सी है, जहां पे ये खत्म हुआ वहीं से स्टार्ट हुआ है। यदि ए कॉमा बी बिलोंग कर रहा है आर को and B comma C belong कर रहा है आर को, तो implies that B comma sorry A comma C भी बिलोंग करना चाहिए आर को, A comma C belongs to R, सही है ना, ये होना चाहिए। कहने का मतलब ये हुआ कि आ, या फिर आप यहाँ पर देन लिख सकते हो, देन Then यानी ए कॉमा बी बिलोंग कर रहा है आर को और बी कॉमा सी भी बिलोंग कर रहा है आर को, देन ए कॉमा सी यानी कि ये ए और ये सी ये भी बिलोंग करना चाहिए आर को, तभी वो ट्रांजिटिव होगा। यहाँ भी इफ लगा हुआ है, यानी कि ऐसा दो ऑर्डर पेयर मिला तब ये ढूंढना है, और अगर ये दोनों ऑर्डर पेयर नहीं मिला तो वो कैसा कहलाएगा, ट्रांजिटिव कहलाएगा। जैसे मान लो एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल में हमने ए सेट ले लिया वन टू थ्री, सही ना, तो Relation आर वन ले लेते हैं। जैसे यहाँ पे लिख देते हैं one one two two three three, सही ना, और इतना लिख के छोड़ दिए। अब मैं आपसे पूछूं, आप बताओ क्या ये ट्रांजिटिव है, तो आप क्या ढूंढोगे, आप ढूंढोगे कि क्या ऐसा कोई दो ऑर्डर पेयर है। अगर ऐसा दो ऑर्डर पेयर है तब तो ये ऑर्डर पेयर ढूंढेंगे, और अगर ये दोनों ऑर्डर पेयर है ही नहीं तो इसका मतलब वो ट्रांजिटिव कहला जाएगा। क्योंकि आगे इफ लिखा हुआ कि यदि ये हुआ तो ये ढूंढना है, अगर नहीं हुआ तो ट्रांजिटिव हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये बोलने का मतलब क्या हुआ कि ये दो डिफरेंट है, यानी ए कॉमा बी है, ए कॉमा बी है, और जहां पे ये खत्म हुआ है वहीं से ये स्टार्ट होना चाहिए। तो ए कॉमा बी और बी कॉमा सी अगर इसमें बिलोंग कर रहा है तब हमें ये ढूंढने की जरूरत है। तो यहाँ पे देखो वन कॉमा वन है, तो जहां पे ये खत्म हुआ वहीं से स्टार्ट होना चाहिए। तो वन से स्टार्ट होने वाला कोई और है क्या, नहीं है, यानी ये खुद है। तो इसका मतलब one one two two three three, आप तो बिल्कुल इस तरह से याद कर लो कि जो हमारा ये जो आइडेंटिटी Relation है वो रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है और ट्रांजिटिव भी है, एकदम याद कर लो आप, सही ना। तो यहाँ पे ऐसा कुछ ढूंढने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि वन वन है, वन से कोई स्टार्ट हो ही नहीं रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ऐसा कोई ऑर्डर पर यहाँ पर नहीं मिलने वाला। जैसे मान लो टू टू है तो टू से स्टार्ट होने वाला कोई और है नहीं, सही है ना। थ्री थ्री है, थ्री से स्टार्ट होने वाला कोई यहाँ पे नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो है ऐसा कोई ऑर्डर पर इसमें मिल ही नहीं रहा है, तो इसका मतलब ये क्या है, हमारा ट्रांजिटिव है, सही ना। तो ये हमारा ट्रांजिटिव है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि जो आइडेंटिटी Relation होता है, ये आइडेंटिटी Relation है, तो आइडेंटिटी Relation रिफ्लेक्सिव भी होता है, सिमेट्रिक भी होता है, ट्रांजिटिव भी होता है, ठीक है। चलिए अब कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लो आर टू ले लिए, आर टू में हमने ले लिया वन वन टू टू और मान लो लेते हैं वन थ्री, सही ना, हमने ले लिया वन थ्री। चलो इतना लेके हम लोग छोड़ दिए, सही ना। अब देखते हैं क्या ये ट्रांजिटिव है या नहीं है। तो ट्रांजिटिव के लिए क्या देखना है, ऐसा ऑर्डर पेयर देखना है। ऐसा ऑर्डर पेयर बोलने का मतलब कि अगर कोई ऑर्डर पेयर जहां पे खत्म हुआ वहीं से कोई स्टार्ट होने वाला हो, ऐसा ऑर्डर पेयर देखना है। तो देखो वन कॉमा वन है तो ये वन पे खत्म हुआ, वन से स्टार्ट होने वाला कोई है तो ये है, तो उसको आप रफ में लिख लो वन कॉमा वन ये ऑर्डर पेयर और वन कॉमा थ्री ये ऑर्डर पेयर इस फॉर्म में है, सही है ना। तो अगर वन कॉमा वन और वन कॉमा थ्री जहां से खत्म हुआ वहीं से स्टार्ट हुआ, तो अगर ऐसा ऑर्डर पेयर इसमें है तो कौन सा ऑर्डर पेयर होने होना चाहिए, तो वन कॉमा थ्री भी होना चाहिए, वन कॉमा थ्री भी होना चाहिए। तो देखो वन कॉमा थ्री पहले से अवेलेबल है, यानी ये खुद है, तो इसका मतलब ये ट्रांजिटिव है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये भी ट्रांजिटिव है, सही है ना। फिर समझाता हूँ, देखो वन कॉमा वन, वन पे खत्म हुआ, वन से स्टार्ट होने वाला कौन है, ये है, है ना। तो वन से स्टार्ट होने वाला ये है, इसका मतलब वन कॉमा थ्री भी इसमें होना चाहिए, तो ये खुद है, इसका मतलब ये हुआ कि ये ट्रांजिटिव है। इसको चेक करने की जरूरत नहीं, क्योंकि टू किस पे खत्म हुआ, टू पे, तो टू से स्टार्ट होने वाला कोई है ही नहीं, तो चेक करने की जरूरत नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये क्या है, ट्रांजिटिव है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे मान लो आर थ्री ले लेते हैं, आर थ्री इसमें ले लेते हैं कुछ आ, इस तरह से कि one one two two three two, सही ना। और मान लो यहाँ पे ले लेते हैं थ्री वन भी ले लेते हैं, ठीक है, थ्री वन नहीं टू वन कर लेते हैं, सही है, ऐसा हमने कर लिया, ठीक है। अब देखते हैं इसको, क्या ये ट्रांजिटिव है या नहीं है। तो देखो ये वन पे ख़त्म हुआ तो वन से स्टार्ट होने वाला कोई है नहीं है, यानी इसको चेक करने की जरूरत नहीं है। अब ये टू पे खत्म हो रहा है, टू से स्टार्ट होने वाला कोई है, ये है, तो टू से ही खत्म हुआ, टू से ये स्टार्ट हुआ, तो टू कॉमा वन भी इसमें होना चाहिए, टू कॉमा वन ये खुद है, यानी कि ये ट्रांजिटिव, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। इस पे आते हैं, थ्री कॉमा टू है तो ये टू पे खत्म हुआ, तो टू से स्टार्ट होने वाला ये है, तो टू से स्टार्ट होने वाला ये है, यानी कि थ्री कॉमा वन भी होना चाहिए, तो इसमें थ्री कॉमा वन नहीं है, इसका मतलब ट्रांजिटिव नहीं है, सही ना। फिर से मैं आपको समझाता हूँ, देखो यहाँ पे वन कॉमा वन, तो वन से खत्म, वन से स्टार्ट होने वाला कोई है नहीं है, चलिए इसका मतलब कोई ऑर्डर पेयर नहीं मिलने वाला, ये तो ट्रांजिटिव कहला जाएगा। इस पर बात करते हैं, टू कॉमा टू कहाँ पे खत्म हो रहा है, टू पे, टू से स्टार्ट होने वाला कोई है, है, तो इसको आप रफ में लिख लो कि टू कॉमा टू था तो टू से स्टार्ट होने वाला टू कॉमा वन है, सही ना। तो अगर ये टू पे खत्म हुआ है, है ना, टू कॉमा टू है और ये टू कॉमा वन है, तो टू पे खत्म हुआ, टू से स्टार्ट हुआ, तो टू कॉमा वन भी होना चाहिए, तो टू कॉमा वन ये खुद है, यानी ये खुद है, इसका मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। इसके आगे बढ़ते हैं, देखो ये थ्री कॉमा टू है, तो टू से खत्म, टू से स्टार्ट होने वाला कोई है तो बिल्कुल है, ये भी है और ये भी है, तो आप चेक कर लो थ्री कॉमा टू है ना, तो इस टू से स्टार्ट होने वाला ये भी है, तो इसको भी लिख लो आप टू कॉमा टू, सही है ना। और थ्री कॉमा टू है तो, तो टू से स्टार्ट होने वाला एक और है टू कॉमा वन है, तो इसको भी आप लिख लो टू कॉमा वन है, ठीक है। अच्छा अब देखो तो यहाँ पे देखो टू पे खत्म हुआ, टू से स्टार्ट हुआ, तो थ्री कॉमा टू भी इसमें होना चाहिए, थ्री कॉमा टू इसमें होना चाहिए, तो ये खुद है, तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस पे आते हैं, यहाँ देखो टू से खत्म हुआ, टू पे स्टार्ट हुआ, तो ये तो सही है, तो थ्री कॉमा वन भी इसमें होना चाहिए, तो थ्री कॉमा वन इसमें है कहीं पे भी नहीं है, तो इसका मतलब ये ट्रांजिटिव नहीं है। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया होगा, ये ट्रांजिटिव नहीं है। अच्छा एक और एग्जाम्पल लेते हैं, Null Set लेते हैं इस बार, Null Set, Null Set क्या ये ट्रांजिटिव है?
तो ये ट्रांजिटिव है। क्यों? क्योंकि ऐसा कोई ऑर्डर पेयर इसमें है ही नहीं कि जो चेक करना पड़े। तो इसका मतलब अगर ऐसा कोई ऑर्डर पेयर नहीं है तो ये ट्रांजिटिव है। यानी कि कोई भी Relation उसमें इस तरह का ऑर्डर पेयर ना मिले तो इसका मतलब वो ट्रांजिटिव कहला जाएगा। सेम केस था सिमेट्रिक के लिए। तो आपको ये समझ में आया कि null set, null set is a transitive also, transitive relation, सही ना। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया कि जो हमारा नल, Null Set होगा वो ट्रांजिटिव Relation होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए, तो आ, उम्मीद अब आपको ये समझ में आया होगा। तो ये था हमारा रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव की कहानी। अब इस पे हम लोग क्वेश्चंस करते हैं जो हमारे एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर 5 एंड 6 है। तो इसमें इस कॉन्सेप्ट का यूज होने वाला है। तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, हम लोग क्वेश्चन पे बात करते हैं। चलिए, तो आप देखो, तो यहाँ पर Null Set नहीं नल Relation बोलेंगे, है ना। एम्प्टी Relation जो होता है वो ट्रांजिटिव Relation होता है। यहाँ पर सेट की बात नहीं करेंगे, ये चूंकि R one, R two, R three, R four क्या था, Relation ले रहे थे, था ना। तो नल एम्प्टी Relation आप बोले ना, एम्प्टी Relation जो है वो ट्रांजिटिव Relation है। चलिए, तो अब हम लोग क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 5। देखो आ, क्वेश्चन नंबर 5 में है, क्वेश्चन नंबर 5, इसका हेडलाइन है लेट ए, एक सेट दिया हुआ है ए जिसमें एलिमेंट है वन कॉमा टू एंड थ्री, ठीक है, और इसमें दो तीन Relation दिया हुआ R one, R two, R three, ठीक है। क्या क्या दिया है, one two two two, one comma two, two comma two और one comma three, three comma two, one comma three and three comma two, ये दिया हुआ है। दूसरा जो Relation है three comma three, three comma three और अगला है two comma one, one comma two, two comma one and one comma two. तीसरा है R three, one comma two, one comma two और वन कॉमा टू, बस इतना ही है, है ना। और आर फोर है, चार Relation दिया हुआ है, वन वन, वन कॉमा वन, इस तरह से चार Relation दिया हुआ है। हमें बताना है इसमें क्या क्या बताना है, which of these relations are reflexive, symmetric and transitive. इनमें से कौन कौन सा रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव है, तो चेक करते हैं। चलो सबसे पहले आर वन को चेक करते हैं। क्या चेक करेंगे, रिफ्लेक्सिव के लिए। रिफ्लेक्सिव के लिए क्या होना चाहिए, one one two two three three, जो सेट में एलिमेंट क्या है one one two two three three. तो यहाँ देखो one one two two three three नहीं है, टू टू तो है लेकिन वन वन और टू थ्री थ्री नहीं है, तो इसका मतलब ये आ, क्या नहीं है, रिफ्लेक्सिव नहीं है। पहला तो रिफ्लेक्सिव नहीं है। अच्छा आगे बढ़ते हैं, तो रिफ्लेक्सिव इसमें चेक कर लें, रिफ्लेक्सिव ये नहीं है। अच्छा क्या ये सिमेट्रिक है? सिमेट्रिक के लिए क्या बोला गया था कि अगर ए कॉमा बी बिलोंग करे आर को तो इंप्लाइज बी कॉमा ए भी बिलोंग करना चाहिए आर को, यानी कि इसका उल्टा। अगर ये है मतलब ये डिफरेंट डिफरेंट दोनों डिफरेंट वाला है, तब ये चेक करेंगे इसका उल्टा। तो देखो वन कॉमा टू ये डिफरेंट है तो टू कॉमा वन भी इसमें होना चाहिए। क्या टू कॉमा वन इसमें है? नहीं है। तो इसका मतलब ये आ, कोई एक भी अगर नहीं हुआ तो वो सिमेट्रिक नहीं है। तो इसका मतलब ये सिमेट्रिक नहीं है, ये ना ही रिफ्लेक्सिव है ना ही सिमेट्रिक है। अब आते हैं ट्रांजिटिव पे। ट्रांजिटिव में क्या बोला गया था कि अगर ए कॉमा बी ये ऑर्डर पेयर आर में है एंड जहां पे ये खत्म हुआ वहीं से स्टार्ट हुआ, बी कॉमा सी भी बिलोंग कर रहा है आर को, तो आपको देखना होगा कि ए कॉमा सी भी, ए कॉमा सी भी बिलोंग करना चाहिए आर को। अगर ये दोनों ऑर्डर पेयर है तब ये चेक करेंगे। तो ऐसा ढूंढते हैं क्या ऐसा कोई ऑर्डर पेयर इसमें है जहां पे खत्म हो रहा वहीं से स्टार्ट हो रहा हो। तो देखो वन कॉमा टू, टू पे खत्म हुआ, टू से स्टार्ट होने वाला देखो ये है, तो इसको आप यहाँ रफ में लिखो वन कॉमा टू और है टू कॉमा टू। तो देखो टू पे खत्म हुआ, टू से स्टार्ट हुआ, तो वन कॉमा टू भी इसमें होना चाहिए। देखो वन कॉमा टू इसमें है तो ये खुद है, यानी कि ट्रांजिटिव है। आगे बढ़ते हैं, अगले वाले को चेक करते हैं। ये टू पे खत्म हो रहा, टू से स्टार्ट होने वाला कोई है नहीं है, तो यानी चेक करने की जरूरत नहीं है। इस पे आओ, ये थ्री पे खत्म हुआ, थ्री से स्टार्ट होने वाला कोई है तो ये है, तो इसको लिख लो वन कॉमा थ्री और अगला है थ्री कॉमा टू। तो ये थ्री पे खत्म हुआ, थ्री से स्टार्ट हुआ, तो वन कॉमा टू भी इसमें होना चाहिए। देखो वन कॉमा टू इसमें है, है, यानी कि सभी को हमने चेक कर लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये ट्रांजिटिव है। तो पहला वाला सिर्फ क्या है, ये सिर्फ ट्रांजिटिव है। अगर हम लोग ट्रांज एक लिस्ट बना लेते हैं ना, कौन कौन क्या क्या है, तो देखो एक हम लोग लिस्ट बना लेते हैं कि आ, पहला रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव में कौन कौन आएगा, सिमेट्रिक, ठीक है, और एक है ट्रांजिटिव। तो पहले वाले को हमने चेक किया, वो क्या निकला, ट्रांजिटिव निकला, सही ना, ट्रांजिटिव है, तो यानी कि आर वन जो है वो ट्रांजिटिव में आ गया और सिमेट्रिक रिफ्लेक्सिव नहीं मिला। आगे बढ़ते हैं, इसका तो हमने चेक कर लिया आर वन, आर टू को चेक करते हैं। देखो पहले हम लोग चेक करते हैं क्या, रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव क्या चेक करेंगे, one one two two three three इसमें होना चाहिए, तो थ्री थ्री है, वन वन टू टू गायब है, तो रिफ्लेक्सिव तो नहीं है। अच्छा सिमेट्रिक के लिए क्या बताया गया था कि अगर डिफरेंट यानी कि ए कॉमा बी बिलोंग कर रहा है आर को, तो इंप्लाइज बी कॉमा ए भी बिलोंग करना चाहिए आर को, यानी कि डिफरेंट वाला एलिमेंट है तो इसका उल्टा भी इसमें होना चाहिए। तो देखो थ्री थ्री डिफरेंट तो नहीं है, इसको चेक करने की जरूरत नहीं है। इस पर आप टू वन डिफरेंट है तो वन कॉमा टू इसमें होना चाहिए, है कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे वन कॉमा टू है तो टू कॉमा वन भी इसमें है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसका मतलब ये सिमेट्रिक है, तो सिमेट्रिक में आर टू आ रहा है, सही ना। अच्छा ट्रांजिटिव भी चेक कर लेते हैं। ट्रांजिटिव के लिए क्या चेक करना होता है, हमें चेक करना होता है अगर ऐसा कोई ऑर्डर पेयर है A comma B and B comma C, अगर ये दोनों ऑर्डर पेयर है तब हम लोग चेक करेंगे ए कॉमा सी बिलोंग करना चाहिए आर को।
तो ऐसा कोई ऑर्डर पेयर चेक करो कि जहाँ पे खत्म होता हो वहीं से स्टार्ट होता हो, ठीक है। तो देखो थ्री पे खत्म हुआ, थ्री से स्टार्ट होने वाला कोई नहीं है, चेक नहीं करेंगे। टू वन है, वन से वन पे खत्म हुआ, वन से स्टार्ट होने वाला ये है, तो इसको आप रफ में लिख लो टू कॉमा वन और वन कॉमा टू। तो जहाँ पे खत्म हुआ वहीं से स्टार्ट हुआ है, तो ये टू कॉमा टू भी इसमें होना चाहिए। क्या टू कॉमा टू इसमें है? नहीं है, इसका मतलब ये ट्रांजिटिव नहीं है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ क्या ही है, सिमेट्रिक है, ठीक है। अच्छा आगे बढ़ते हैं, आर थ्री की बात करो। आर थ्री जो है क्या ये रिफ्लेक्सिव होगा? तो रिफ्लेक्सिव होने के लिए one one two two three three होना चाहिए, इसमें नहीं है तो रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। अच्छा क्या ये सिमेट्रिक होगा? सिमेट्रिक होने के लिए ये डिफरेंट हम लोग देखेंगे, अगर डिफरेंट में इसका उल्टा भी अवेलेबल हो तब हम लोग बोलेंगे वो सिमेट्रिक है। तो वन कॉमा टू है, इसमें टू कॉमा वन है नहीं है, तो इसका मतलब ये सिमेट्रिक नहीं है। अच्छा ट्रांजिटिव के लिए क्या चेक करना है? ऐसा दो ऑर्डर पेयर चेक करना है। देखो यहाँ पे टू पे खत्म हुआ, क्या टू से स्टार्ट होने वाला कोई है? कुछ है ही नहीं, तो इसका मतलब ये ट्रांजिटिव है, तो आर थ्री भी ट्रांजिटिव में आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब इस पे चेक करते हैं, इस पे आर फोर क्या ये रिफ्लेक्सिव है? रिफ्लेक्सिव नहीं है, क्यों? क्योंकि इसमें one one two two three three होना चाहिए, इसमें वन वन तो है, टू टू नहीं है, थ्री थ्री नहीं है, इसका मतलब रिफ्लेक्सिव नहीं है, सही है ना। अच्छा अब इस पे बात करते हैं, क्या ये ट्रांजिटिव है, सॉरी सिमेट्रिक है? तो सिमेट्रिक बिल्कुल है, क्योंकि हमें डिफरेंट वाला देखना होता है, डिफरेंट है तो इसका उल्टा भी अवेलेबल होना चाहिए, तो ये तो डिफरेंट है ही नहीं, इसका मतलब ये सिमेट्रिक है, तो ये आर फोर भी सिमेट्रिक में आ जाएगा। अच्छा ये सिमेट्रिक है, ये ट्रांजिटिव भी होगा, क्यों? ट्रांजिटिव के लिए ऐसा दो ऑर्डर पेयर ढूंढना है, यहाँ तो एक ही ऑर्डर पेयर है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ढूंढने की जरूरत नहीं है, आर फोर भी हमारा ट्रांजिटिव होगा, सही है ना। तो रिफ्लेक्सिव में कोई भी नहीं आया, इसमें कोई भी रिफ्लेक्सिव नहीं है, तो ये रहा आपका आंसर। तो एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव का, क्वेश्चन नंबर फाइव में, फाइव में रिफ्लेक्सिव में कोई नहीं आएगा, सही ना, और सिमेट्रिक में आर टू आर फोर आएगा, सही है, और ट्रांजिटिव में R one R three R four आएगा, बिल्कुल सही है। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में बात कर लेते हैं। इसी टाइप का क्वेश्चन अगला नंबर सिक्स है, ठीक है, तो इसको मैं मिटा दूं, तो आपको तो उम्मीद है समझ में आ गया होगा। तो एक क्वेश्चन और देख लो अगर समझ में नहीं आया तो। इसी टाइप का क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखो आ, क्वेश्चन नंबर सिक्स में है कि आ, इसमें भी एक सेट दिया हुआ है, लेट एक सेट है ए जिसमें नंबर है one two three four, one two three and four, और कुछ रिलेशंस दे रखा है आर वन, आर वन क्या है one one two two three three, one one two two three three, one one two two and three three, comma one one two two three three, two three three two, two comma three and three comma two. आप लोग फटाफट से सोचना शुरू कर दो ये क्या है।
दूसरा है two two three three four four, two comma two, three comma three, four comma four, ठीक है, two comma two three three four four, one comma one, one comma one, ठीक है। अच्छा आर थ्री है, ये आर टू था, ये आर थ्री है। आर थ्री क्या है, one four three two, one comma four and three comma two, और आर फोर दिया हुआ है। आर फोर क्या है, two four four two, two four comma four two comma four four, four comma four, ऐसा कुछ दिया हुआ है। Which of these relations are reflexive, symmetric and transitive. फिर से वही क्वेश्चन है। तो देखो एक एक करके पहचानते हैं। तो पहले हम लोग रिफ्लेक्सिव का लिस्ट लिख लेंगे कि रिफ्लेक्सिव कौन कौन आने वाला है, फिर सिमेट्रिक देखेंगे, फिर हम लोग ट्रांजिटिव की बात करेंगे। सही है, चलो एक एक करके चेक करते हैं। देखो पहली बात तो रिफ्लेक्सिव होने के लिए आप क्या चेक करोगे, A comma A belongs to R for all A belongs to A, यानी one one two two three three four four होना चाहिए। अच्छा, सिमेट्रिक के लिए क्या होता है कि अगर ए कॉमा बी बिलोंग किया आर को, है ना, तो implies B comma A भी बिलोंग करना चाहिए आर को। अगर ऐसा ऑर्डर पेयर मिला तब ये देखना है, यानी कि डिफरेंट वाला ऑर्डर पेयर मिला तब इसका उल्टा देखना है। और ट्रांजिटिव के लिए A comma B and B comma C ये दोनों बिलोंग किया आर को, तब हम लोग ढूंढेंगे ए कॉमा सी बिलोंग करना चाहिए आर को, सही है ना। और अगर ये ऑर्डर पेयर नहीं मिला तो इसका मतलब वो सिमेट्रिक होगा, और ट्रांजिटिव के लिए ये दोनों ऑर्डर पेयर नहीं मिला तो वो ट्रांजिटिव होगा, सही है ना। लेकिन रिफ्लेक्सिव के लिए one one two two three three ये मिलना जरूरी है। चलो पहले पे बात करते हैं। तो यहाँ पे देखो ये वन टू थ्री फोर है, तो रिफ्लेक्सिव होने के लिए one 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 two two three three four four होना चाहिए। क्या इसमें है? वन वन है, टू टू है, थ्री थ्री, फोर फोर नहीं है, इसका मतलब ये रिफ्लेक्सिव नहीं है। तो अब हम बात करेंगे सिमेट्रिक के। सिमेट्रिक के लिए क्या होना चाहिए, ये डिफरेंट ऑर्डर पेयर यानी ए कॉमा बी, यानी कि ये डिफरेंट है, तो इसका उल्टा भी होना चाहिए। तो देखो पहले डिफरेंट वाला, ये डिफरेंट नहीं है, चेक नहीं करेंगे, डिफरेंट नहीं है, डिफरेंट नहीं है, ये है डिफरेंट टू कॉमा थ्री, तो थ्री कॉमा टू भी होना चाहिए। देखो थ्री कॉमा टू है, इसका मतलब ये हुआ कि ये सिमेट्रिक है, तो सिमेट्रिक में कौन आ गया, आर वन आ गया, सही है। ट्रांजिटिव के लिए चेक करना है, ट्रांजिटिव के लिए हमें दो ऑर्डर पेयर चेक करना होता है, A comma B, B comma C. अगर ये दोनों ऑर्डर पेयर रिलेशन में है तो ए कॉमा सी भी होना चाहिए। अगर ये दोनों ऑर्डर पेयर है तो ये होना चाहिए, और अगर ये दोनों ऑर्डर पेयर नहीं है तो वो ट्रांजिटिव हो जाएगा, ठीक है ना। यानी कि ऐसा ऑर्डर पेयर ढूंढना है कि जहां पे ये खत्म हो रहा वहीं से ये स्टार्ट होना चाहिए, सही है। तो देखो आ, ये वन पे वन पे खत्म हुआ तो वन से स्टार्ट होने वाला कोई नहीं है, चलो ये तो गया। ये टू पे खत्म हुआ, टू से स्टार्ट होने वाला ये है, तो इसको आप साइड में लिख दो टू कॉमा टू, और टू से स्टार्ट होने वाला टू कॉमा थ्री है, सही है। तो देखो टू पे खत्म हुआ, टू से स्टार्ट हुआ, तो ये टू कॉमा थ्री भी इसमें होना चाहिए। तो देखो टू कॉमा थ्री इसमें है, तो बिल्कुल है, ये खुद है, इसका मतलब ये कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ तक तो हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, थ्री कॉमा थ्री, थ्री पे खत्म हुआ, थ्री से स्टार्ट होने वाला कोई है तो ये वाला है, तो इसको लिख लो थ्री कॉमा थ्री, और थ्री से स्टार्ट होने वाला थ्री कॉमा टू है, तो जहाँ पे खत्म हुआ वहीं से स्टार्ट हुआ, तो थ्री कॉमा टू भी इसमें होना चाहिए। देखो थ्री कॉमा टू ये खुद है, यानी यहाँ भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस पे आते हैं टू कॉमा थ्री, देखो यहाँ पे थ्री पे खत्म हुआ था, थ्री से स्टार्ट होने वाला कोई है तो थ्री से स्टार्ट होने वाला ये भी है और ये भी है, तो दोनों को लिख लो। तो टू कॉमा थ्री है और थ्री से स्टार्ट होने वाला थ्री कॉमा थ्री है। फिर लिखो टू कॉमा थ्री है, थ्री से स्टार्ट होने वाला ये भी है, तो थ्री कॉमा टू भी लिखो। अब देखो यहाँ पे खत्म हुआ थ्री पे, थ्री पे स्टार्ट हुआ, तो टू कॉमा थ्री इसमें होना चाहिए, तो देखो टू कॉमा थ्री इसमें है, है कोई प्रॉब्लम नहीं है। थ्री पे खत्म हुआ, थ्री से स्टार्ट हुआ, तो टू कॉमा टू इसमें होना चाहिए, देखो टू कॉमा टू इसमें है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका मतलब ये ट्रांजिटिव है, सभी को हमने चेक कर लिया। तो आर वन जो है वो ट्रांजिटिव भी है, तो आर ट्रांजिटिव में आर वन भी आ जाएगा, सही है। चलिए अब आर टू को चेक करते हैं। तो पहले क्या चेक करेंगे, रिफ्लेक्सिव। क्या क्या होना चाहिए, one one two two three three four four. देखो यहाँ पे वन वन भी है, टू टू भी है, थ्री थ्री फोर फोर भी है। ऑर्डर अलग अलग हो तो कोई दिक्कत नहीं है। One one two two three three four four है तो ये सिमेट्रिक है, तो इसका मतलब सिमेट्रिक में सॉरी रिफ्लेक्सिव है, तो रिफ्लेक्सिव में कौन आ गया, आर टू आ गया, रिफ्लेक्सिव में आर टू आ गया। अच्छा, जो और ये जो रिफ्लेक्सिव है ये क्या है, एक आइडेंटिटी Relation है। कैसे पता चला, क्योंकि one one two two three three four four के अलावा कुछ नहीं है, तो जो आइडेंटिटी Relation होता है वो रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव सब होता है। तो इसका मतलब आ, ये जो are to है, आर टू सभी में होगा, है ना, इसमें भी are to होगा, इसमें भी are to होगा, यानी कि are to जो वो सिमेट्रिक भी है, ट्रांजिटिव भी है, क्योंकि ये आइडेंटिटी है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं आर थ्री पे। आर थ्री देखो one one two two three three four four होना चाहिए रिफ्लेक्सिव के लिए, नहीं है, इसका मतलब रिफ्लेक्सिव तो नहीं है। सिमेट्रिक की बात करेंगे, सिमेट्रिक में आपको डिफरेंट ऑर्डर पेयर देखना होता है कि उसका उल्टा भी है या नहीं है। तो डिफरेंट वन फोर है तो फोर वन भी इसमें होना चाहिए, तो इसका मतलब ये सिमेट्रिक नहीं है। अच्छा, ट्रांजिटिव के लिए ऐसा ऑर्डर पेयर देखना होता है कि जहाँ पे खत्म हो वहीं से स्टार्ट हो, तो वन कॉमा फोर, फोर पे खत्म हुआ, फोर से स्टार्ट होने वाला कोई है ही नहीं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। थ्री कॉमा टू, टू से स्टार्ट होने वाला कोई है ही नहीं, यानी ऐसा कोई ऑर्डर पेयर इसमें है ही नहीं, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये ट्रांजिटिव है, तो ये ट्रांजिटिव है, यानी कि आर थ्री हमारा ट्रांजिटिव है, ठीक है। चलिए आर फोर की बात करते हैं, तो इसमें one one two two three three four four इसमें होना चाहिए रिफ्लेक्सिव के लिए, तो इसमें फोर फोर तो है, one one two two three three है ही नहीं, तो रिफ्लेक्सिव नहीं है। अच्छा, सिमेट्रिक के लिए डिफरेंट ऑर्डर पेयर देखो तो डिफरेंट टू फोर फोर टू इसमें है तो है, यानी यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। फोर कॉमा फोर, तो इसका उल्टा फोर कॉमा फोर यही है, यानी ये तो डिफरेंट है भी नहीं, इसको चेक करने की जरूरत नहीं है। तो टू फोर और फोर टू इसमें है, तो इसका मतलब ये सिमेट्रिक है, तो सिमेट्रिक में आर फोर आ जाएगा, सही है ना। अच्छा, ट्रांजिटिव के लिए क्या चेक करना होता है, जहाँ पे खत्म हुआ वहीं से स्टार्ट होने वाला कोई ऑर्डर पेयर है, है ऐसा, तो फोर पे खत्म हुआ, फोर से स्टार्ट होने वाला ये भी है और ये भी है, तो दोनों को लिखो, तो टू कॉमा फोर इस, तो फोर से स्टार्ट होने वाला फोर कॉमा टू है और टू कॉमा फोर और फोर से स्टार्ट होने वाला फोर कॉमा फोर है। तो अब देखो जहाँ पे खत्म हुआ वहीं से स्टार्ट हुआ, तो ये वाला ऑर्डर पेयर इसमें होना चाहिए। तो क्या टू कॉमा टू इसमें है? नहीं है, तो इसका मतलब ट्रांजिटिव नहीं है। एक भी अगर नहीं आया तो नहीं है, तो इसका मतलब ये ट्रांजिटिव नहीं है। तो आर फोर जो है ये सिमेट्रिक तो मिला लेकिन ट्रांजिटिव नहीं मिला, तो बस कहानी हो गया खत्म। तो एक बार चेक कर लेते हैं हम लोग आंसर क्वेश्चन नंबर सिक्स का। क्वेश्चन नंबर सिक्स, रिफ्लेक्सिव में आर टू आएगा, बिल्कुल सही है। सिमेट्रिक में R one R two R four आएगा, R one R two R four सही है। ट्रांजिटिव में R one R two R three, R one R two R three बिल्कुल सही है। तो उम्मीद है कि आज का वीडियो अगर आपने पूरा देखा होगा तो आपको रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव में कोई दिक्कत नहीं आने वाला है। तो चलिए आज के वीडियो को हम लोग यहीं पर रोकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, ताकि जैसे मैं कोई नया वीडियो डालूंगा आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे।